हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपकी 11th क्लास की CHEMISTRY का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is some basic concepts of chemistry. ठीक है, जिसको हम मोल कंसेप्ट्स के नाम से भी जानते हैं, मोल कंसेप्ट। ठीक है, तो शॉर्ट फॉर्म में उस चैप्टर को हम क्या बोलेंगे, मोल कंसेप्ट बोलेंगे। तो मोल कंसेप्ट पढ़ने के लिए आपको कुछ और कुछ बेसिक्स क्लियर होने चाहिए। ठीक है, जैसे कि एटम क्या होता है, मॉलिक्यूल क्या होता है, मैटर क्या होता है, मैटर की क्लासिफिकेशन क्या क्या चीजें, ये सब कुछ। तो चलिए जरा, ये एक जनरल INTRODUCTION है, इसीलिए इस लेक्चर का नाम हमने जीरो लेक्चर लिखा हुआ है, क्योंकि ये एक जनरल INTRODUCTION है आपके मैटर की और उसके पार्टिकल्स की। ठीक है, तो चलिए जरा स्टडी करते हैं, ध्यान देना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए बेटा, मैटर क्या होता है। कोई भी एक ऐसी चीज जो जिसके पास मास होता है और वो स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये जो पेन है, ठीक है, इट हैज मास, और अगर मैं इसको यहाँ पे रख देती हूँ तो इतना इतना एरिया इसने क्या कर लिया, ऑक्यूपाई कर लिया। तो इसका मतलब मैं कह सकती हूँ ये क्या है, मैटर। ओके, ये क्या है, matter. Anything which have mass and occupy space is called matter. और मैटर को दो कैटेगरीज में क्लासिफाई किया गया है, मैटर को दो कैटेगरीज में क्लासिफाई किया है। एक है आपकी फिजिकल क्लासिफिकेशन, फिजिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है जी, and second one is your chemical classification, chemical classification. Matter को दो कैटेगरीज में हमने डिवाइड किया, फिजिकल, फिजिकली मैटर कैसा है और केमिकली हम मैटर को कैसे पढ़ते हैं। ठीक है, तो फिजिकली तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, फिजिकल स्टेट जैसे कि सॉलिड हो गया आपका, लिक्विड हो गया, है ना, आपकी गैसेस हो गई, गैसेस हो गई, ओके, आपकी फोर्थ स्टेट जो इंट्रोड्यूस हुई है दैट इज प्लाज्मा, जैसे कि फॉर इसका एग्जांपल सनलाइट हो गई, सन या ट्यूबलाइट हो गया, है ना। And last is Bose Einstein, Bose Einstein condensation, ठीक है, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेशन। तो ये आपकी स्टेट्स होगी फिजिकल क्लासिफिकेशन में आपने कैसे। अब केमिकल क्लासिफिकेशन में मेन इस चैप्टर के अंदर हमने फोकस करना है अपने केमिकल क्लासिफिकेशन के लिए। ठीक है, तो मैं फिजिकल क्लासिफिकेशन पे इतना ध्यान ना देकर मैं केमिकल क्लासिफिकेशन की तरफ मूव करती हूँ। और अब हम पढ़ते हैं कि केमिकल क्लासिफिकेशन को हमने कैसे डिवाइड किया। केमिकल क्लासिफिकेशन को हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। एक है आपका प्योर, प्योर प्योर सब्सटेंसेस, ठीक है, second is your impure substances, impure substances. Clear है? एक कैटेगरी हमने बनाई आपकी प्योर सब्सटेंसेस की, सेकंड कैटेगरी हमने बना दी आपकी इम्प्योर सब्सटेंसेस की। ठीक है, तो प्योर सब्सटेंसेस क्या होते हैं आपके, जो भी प्योर सब्सटेंसेस की कैटेगरी में क्या आते हैं, एलिमेंट्स आते हैं, कंपाउंड्स आते हैं, ये सारी चीजें। ठीक है, प्योर सब्सटेंसेस में हम लिखते हैं एलिमेंट्स, कंपाउंड्स, फाइन। और इम्प्योर सब्सटेंसेस के अंदर आते हैं आपके मिक्सचर्स। मिक्सचर्स को फर्दर दो कैटेगरीज में आप पढ़ते हैं, homogeneous, homogeneous and heterogeneous, homogeneous and heterogeneous mixtures, ठीक है। और एलिमेंट, एलिमेंट्स और कंपाउंड्स जो है इनको ये कैसे बनते हैं, ये एटम से मिलकर ही बनते हैं। फाइन। तो अब हम आगे सबसे पहले पढ़ते हैं कि एटम क्या है, क्या है ये एटम जो जिसका हम बार-बार नाम ले रहे हैं, एक्चुअल में होता क्या है ये एटम। तो जरा ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एटम और आपका समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ये कंसेप्ट क्लियर हुआ आपका तो, तो सब कुछ ही क्लियर है। ठीक है बेटा। तो चलिए देखिए, long years back, long years back की बहुत सालों पुराने, अ, सालों की बात करें तो एक बहुत बड़े फिलोसोफर थे, एक ग्रेट फिलोसोफर थे, एक ग्रेट फिलोसोफर थे जिनका नाम था डेमोक्रिटस। ठीक है, डेमोक्रिटस, डेमोक्रिटस ये हमारे फिलोसोफर जी हैं। इन्होंने एक आइडिया दिया, ये एक आइडिया के साथ आए और इन्होंने बोला कि जितनी भी चीजें हैं वो किस चीज से बनी हुई है, एटम से बनी हुई है। ठीक है, मतलब इनडायरेक्टली इन्होंने हमें कैसे एक्सप्लेन किया, इन्होंने हमें ऐसे एक्सप्लेन किया कि एटम, अ, जो है, <coughs> एटम मतलब कोई भी चीज जो है, कोई भी मैटर जो है, कोई भी सब्सटेंस जो है, डेमोक्रेटिक्स के अकॉर्डिंग ये कहा गया कि वो तब तक डिवाइड करेगा जब तक उसकी एटम की स्टेज ना आ जाए। मतलब अगर किसी सब्सटेंस को आपने डिवाइड करना है तो वो टूटता जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आपने पेपर लिया, उसको फाड़ते जा रहे हो आप, ठीक है, टीयर करते जा रहे हो, करते करते एक ऐसी स्टेज आएगी जब आप उस स्टेज पे पहुँच जाओगे कि वो एटम आपसे टीयर नहीं होगा। ठीक है, तो वो जो एक स्मॉलेस्ट पार्टिकल होगा उस पार्टिकल को हम बोलते हैं एटम। मतलब हम यहाँ से ये कह सकते हैं कि atom can not be further divided, atom further divide नहीं हो सकता। ठीक है, तो डेमोक्रिटस साहब ने यही कहा है कि अगर कोई चीज डिवाइड हो सकती है तो वो उतनी स्टेज तक डिवाइड होगी जब हम एटम तक पहुँच जाएँगे। ठीक है, एटम की स्टेज के बाद फर्दर और डिवीजन पॉसिबल नहीं है। ठीक है, नो डिवीजन पॉसिबल, लिखते हैं ये बात, no division possible after atom stage. Atom stage के बाद कोई भी डिवीजन पॉसिबल नहीं है, वेरी इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब तो ये हो गया कि इसका मतलब तो ये वर्ल्ड में जो भी चीज है वो एटम से बनी हुई है, बिल्कुल है ना। लेकिन आप इसका ये मत सोचना कि मैम ने तो बोल दिया कि सारी चीजें एटम से बनी हुई हैं और हमने तो बायोलॉजी में ये पढ़ा है कि जो स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लाइफ क्या है, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लाइफ जो है हमने क्या बोल दिया, सेल बोल दिया। ठीक है, ये बोला। लेकिन बेटा ये सेल जो है वो लिविंग यूनिट है, लिविंग यूनिट, ये एक लिविंग यूनिट है। ये सेल फर्दर एटम से बनी होती है, made up of further, made up of atoms. ये फर्दर यूनिट जो है आपकी एटम से बनी हुई है, तो ये तो अब हम सोच ही नहीं सकते, ठीक है, समझ में आए? मतलब जो आपकी स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लाइफ है, है ना, जो smallest unit of living organism है वो खुद एक एटम से बनी होती है। तो क्लियर है आपको इतना? चलिए बेटा, आपने ये तो पढ़ ही लिया कि एटम क्या होता है, अब इसको और थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं, ठीक है। एटम तो डेमोक्रिटस साहब ने हमें अच्छे से बता दिया। अब देखिए, मान लीजिए कि ये एक पार्टिकल है, ठीक है, इस कलर से जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये एक पार्टिकल है, ग्रीन कलर का ये एक पार्टिकल है, ओके। मैं आपको कलर्स बना के दिखा रही हूँ सो that को आपको अच्छे से अंडरस्टैंड करें। ये एक पार्टिकल है, ठीक है, मतलब इसको भी मैं एटम मान लेती हूँ, एटम, ये भी एक एटम है मेरे पास जिसको मैं ऐसे दिखा रही हूँ आपको समझाने के लिए। एक एटम ये है। सेकंड, मैंने ये रेड कलर से एक एटम ड्रॉ कर दिया, लीजिए, एक ये भी एटम है आपका, ये भी आपका एक एटम है, क्लियर है, ओके। थर्ड एटम अगर मैं लेकर आऊँ तो ये जो कैटेगरी है ये भी एक एटम की कैटेगरी है, वॉलेट कलर से जो मैं आपको ड्रॉ कर रही हूँ, पर्पल कलर जिसे आप बोलते हैं, ठीक है, ये भी क्या है, इसको भी मैं एटम मान लेती हूँ, ये मैंने अज्यूम किया है कि एटम्स हैं, ठीक है। अब मैं क्या करती हूँ, इन तीनों को मैं क्या करूँगी, अरेंज करती हूँ। मैंने क्या करनी है, इसकी अरेंजमेंट देखनी है, अरेंजमेंट मैंने इन तीनों को अरेंज करना है। फॉर एग्जाम्पल इनकी अरेंजमेंट ये भी हो सकती है, हो सकता है कि दो ग्रीन के सब्सटेंसेस एक दूसरे के साथ जुड़ जाएँ, हो सकता है कि नहीं, बिल्कुल हो सकता है। ये दो ग्रीन के सब्सटेंसेस जुड़ सकते हैं, ये अरेंजमेंट वन हो गई हमारे पास जिसमें ग्रीन ग्रीन के सब्सटेंसेस एक दूसरे के साथ जुड़ गए, मतलब मैं इसको लिख देती हूँ अरेंजमेंट वन, ठीक है। हो सकता है एक ग्रीन का सब्सटेंस हो, है ना, एक ग्रीन का सब्सटेंस हो और एक हमारे पास हो रेड का सब्सटेंस, ठीक है। इसके साथ मैं एक ज्वाइन कर देती हूँ, एक अरेंजमेंट मैंने ये बनाया कि ये ग्रीन का सब्सटेंस है और एक है रेड का सब्सटेंस, ये एक अरेंजमेंट मेरा ये आ गया आपके पास, क्लियर है, ठीक है। This is arrangement number two. अब हम बात करें कि हो सकता है कि मैंने अब एक रेड का सब्सटेंस बना दिया, ए सॉरी एक रेड का एटम लेकर आई हूँ और वहाँ से उठा लिया मैंने एक पर्पल वाला एटम, लीजिए अब आपका पर्पल वाला एटम भी आ गया। अब यहाँ से मैंने आपका पर्पल वाला एटम उठा लिया, लीजिए ये भी एक अरेंजमेंट बन गया, this is arrangement number three, clear है। अब ये भी हो सकता है मैंने रेड रेड को जोड़ दिया, रेड और, अ, अ, सॉरी ग्रीन ग्रीन को जोड़ दिया, ग्रीन एंड रेड को जोड़ दिया और रेड और पर्पल। अगर मैं अब थर्ड अरेंजमेंट आपका लेकर आऊँ, मैं बोलती हूँ चलिए एक, एक अरेंजमेंट हम ये कर देते हैं, एक अरेंजमेंट मैंने ये कर दिया ग्रीन एंड पर्पल, लीजिए भाई ये आपका अरेंजमेंट ये पॉसिबल हो गया, क्लियर है।
क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। This is your fourth arrangement, ये फोर्थ अरेंजमेंट। अब ये तो डिफरेंट डिफरेंट के साथ कंबाइन कर रहे हैं, मान लीजिए कि ये तो सेम के साथ कंबाइन कर गया, उसी तरह से आपके तीन रेड के पार्टिकल्स एक दूसरे के साथ कंबाइन कर गए, है ना, तीन रेड के पार्टिकल्स आपके एक दूसरे के साथ कंबाइन करके दिस, ये जो अरेंजमेंट बनेगा, this is arrangement number five. उसी हो, हो सकता है कि दो रेड के पार्टिकल्स हों और वहाँ पर एक ग्रीन का पार्टिकल्स आ जाए, हो सकता है कि नहीं, ये, ये पॉसिबिलिटी भी है अरेंजमेंट की, भाई ये भी पॉसिबल हो सकती है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये मैंने रेड की पॉसिबिलिटी कर दी, क्लियर आपको, ये देखिए ये, ठीक है। अब हो सकता है कि अलग अलग अरेंजमेंट आ जाए, मतलब ये अरेंजमेंट नंबर आपका सिक्स हो गया, सेवेंथ अरेंजमेंट अगर मैं बनाऊं, एक इससे बना देते हैं, ठीक है, पहले इसको कलर कर लेते हैं, लो कि आपको और अच्छा हो जाए, ये लीजिए ये कर दिया कलर। अब मैं इससे बना देती हूँ, एक मैंने स्ट्रक्चर ये बना दिया, एक एटम मैंने ये लगा दिया, इसका एक एटम लगा दिया, ठीक है, लीजिए भाई एक एटम ये लग गया। अब एक मैं ग्रीन वाला एटम लगा देती हूँ, एक अरेंजमेंट ये भी तो हो सकता है ना, colourful arrangement, very good, very nice, looking nice, बहुत खूबसूरत लग रहा है भाई ये तो, बिल्कुल कलरफुल अरेंजमेंट हो गया। This is arrangement number seven, इसको हमने बोल दिया अरेंजमेंट नंबर सेवन। एक्चुअल में मैंने यहाँ पर किया क्या है, इन सबको मैंने किया क्या है, मैंने सिर्फ एक अरेंज किया, इनको क्या किया, अरेंज किया, अरेंजमेंट ऑफ एटम्स, ठीक है। अगर arrangement, arrangement of atoms, atoms की अरेंजमेंट को हम क्या बोल देते हैं, मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स एंड कंपाउंड्स, ठीक है। कंपाउंड्स बाद में पढ़ते हैं, पहले आप मॉलिक्यूल्स ही देखिए, ठीक है। एटम्स की अरेंजमेंट को ही हम क्या बोलते हैं, मॉलिक्यूल्स बोलते हैं। तो मॉलिक्यूल्स क्या हो गए, वन और टू एटम जब एक दूसरे के साथ कंबाइन हो गए, जब एक दूसरे के साथ कंबाइन हो गए तो हमने क्या बनाया, जैसे यहाँ पे दो ग्रीन के एटम जुड़ गए, ठीक है, तो ये मॉलिक्यूल हो गया ग्रीन का, यहाँ पे एक ग्रीन का था, एक रेड का मॉलिक्यूल, एक रेड का एटम था, तो ये, ये एक कॉम्बिनेशन बना, ये अलग, ये अलग, और ये सारे कॉम्बिनेशन, ये सभी के सभी, ये सभी के सभी जो कॉम्बिनेशन हैं, आप इन सभी कॉम्बिनेशंस को बोलोगे क्या, मॉलिक्यूल्स। मॉलिक्यूल्स बनते कैसे हैं, मॉलिक्यूल्स, ठीक है, they are made up, they are made up of, they are made up of one और more than one atom, one और मोर, वन और मोर देन वन एटम। एक या एक से ज्यादा एटम के अरेंजमेंट को आप क्या बोल देते हो, मॉलिक्यूल बोल देते हो। क्लियर है? एटम और मॉलिक्यूल तो सबको क्लियर होगा, बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। एटम को अगर हमें डिफाइन करना पड़े तो हम एटम को कैसे डिफाइन करेंगे? एटम क्या होता है? Smallest unit of matter which does not have independent existence, ठीक है। एटम को अगर मुझे डिफाइन करना है तो मैं एटम को कैसे डिफाइन करूँगी? एक ऐसी स्मॉलेस्ट यूनिट है, smallest unit of matter which does not which does not have independent existence, जिसकी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं होती, ठीक है। वहीं पर मॉलिक्यूल को हम क्या बोलेंगे, ऐसी स्मॉलेस्ट यूनिट मैटर की जो कि क्या हो-, बनी होती है एक या एक से ज्यादा एटम के अरेंजमेंट से, जो अरेंजमेंट मैंने अभी आपको ये सिखाया है। होप सो आपको एटम्स और मॉलिक्यूल्स बहुत अच्छे से समझ आया होगा। मैंने पूरी कोशिश की है, पूरी।